Hello and welcome back to my channel Spice Up Your English. Guys आज के सेंटेंसेस बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। अगर आप भी अपनी इंग्लिश इंप्रूव करना चाहते हैं और अच्छे से इंग्लिश बोलना चाहते हैं तो गाइज इस वीडियो को लास्ट तक जरूर देखना ताकि आप इन सारे सेंटेंस को अच्छे से सीख सकें। तो गाइज चलिए शुरू करते हैं। आज के हमारा पहला सेंटेंस है, यहाँ पे ये लड़की बोली सॉरी आप कुछ लेंगे, sorry would you like to have something, would you like to have something. तो गाइज ये एक्सप्रेशन है, जब भी आप किसी से पूछते हैं आप कुछ पीना चाहेंगे, would you like to have something, या कुछ खाना चाहेंगे, तो वहाँ पे ऐसे पूछ सकते हैं कि would you like to have something, आप कुछ लेंगे, टी और कॉफ़ी, यानी कि चाय या कॉफ़ी। तो ये बोलता है नो नो कुछ नहीं, नहीं नहीं, तुम्हारे पास दरवाजे की चाबी है, do you have the keys, do you have the keys. दरवाजे की तरफ इशारा करके बोलता है गाइस कि do you have the keys, तो पूछ रहा है कि तुम्हारे तरफ दरवाजे की चाबी है, do you have the keys. तब ये लड़की बोलती है यस हाँ है, वाई क्यों, क्यों चाहते हो, वाई। ये बोल रहा है कि हम अभी इस वक्त यहाँ से निकल रहे हैं, we are leaving right now, we are leaving right now, हम अभी यहाँ से निकल रहे हैं, we are leaving right now. पर आप पर तो मुकदमा चल रहा है, but you are facing trial, but you are facing trial, पर आप पर तो मुकदमा चल रहा है, but you are facing trial. आप अदालत की हिरासत में हैं, you are in court's custody, you are in court's custody, आप अदालत की हिरासत में हैं, you are in court's custody. तुम एक काम करो, तुम मुझे अपने घर ले चलो, you know what take me to your place, you know what take me to your place. या ऐसे बोल सकते हैं गाइस कि do one thing take me to your place, तुम अपने मुझे घर पे ले चलो, take me to your place. पर आचार्य जी क्या सोचेंगे? तो ये लड़की बोल रही है अगर हम लोग चले जाएंगे तो आचार्य जी सोचेंगे क्या, but what will Acharya sir say, से का मतलब होता है क्या कहेंगे, क्या सोचेंगे। But what will Acharya sir say, पर आचार्य जी क्या सोचेंगे, but what will Acharya sir say. ये बोल रहा है कि वह कुछ नहीं सोचेंगे, he will say nothing, यानी कि वो कुछ नहीं कहेंगे, he will say nothing, वह कुछ नहीं सोचेंगे, he will say nothing. मैंने बात कर ली है उनसे, I already had a word with him, I already had a word with him, मैंने बात कर ली है उनसे, I already had a word with him. कुछ नहीं सोचेंगे, he won't say anything, he won't say anything, वो कुछ नहीं कहेंगे। से का मतलब यहाँ पर सोचने से लिया गया है, he won't say anything, he will not say anything, वो कुछ नहीं सोचेंगे। इसका मतलब केस खत्म हो गया है। तभी लड़की बोली meaning the trial is over, meaning the trial is over, इसका मतलब केस खत्म हो गया है, the trial is over. तभी ये बोल रहा है यस हाँ हो गया है, हाँ फैसला सुनाया गया है, मैं बाइज्जत बरी हो गया हूँ, या the verdict has been announced and I have been acquitted, the verdict has been announced and I have been acquitted, फैसला सुना दिया गया है, the verdict has been announced and I have been acquitted, I have been acquitted यानी कि मैं बाइज्जत बरी हो गया हूँ, मैं बाइज्जत रिहा हो गया हूँ, I have been acquitted. और सब ऊपर चले गए हैं सोने के लिए, and everyone has gone upstair to sleep, and everyone has gone upstair to sleep, और सब ऊपर चले गए हैं सोने के लिए, everyone has gone upstair to sleep. तो चलो, so let's go, so let's go, तो चलो चलो हम लोग चलते हैं, सो let's go. तब ये बोल रहे हैं गाइस कि but why is uncle Hariya still here, यहाँ पे ये अंकल सोया हुआ है तो ये लड़की बोल रही है कि but why is uncle Hariya is still here, लेकिन चाचा हरिया अभी भी यहाँ है, क्यों हैं, But why is uncle Hariya still here, लेकिन चाचा हरिया अभी भी यहाँ क्यों हैं? तब ये बोला कि उनकी आँख लग गई थी, वे उन्हें डिस्टर्ब नहीं करना चाहते थे। He fell asleep and they didn't want to disturb him. He fell asleep यानी कि उनकी आँख लग गई थी, वो सो गए थे। He fell asleep and they didn't want to disturb him, और वे लोग उन्हें डिस्टर्ब नहीं करना चाहते थे। मैं भी बहुत थक गया हूँ। Even I am very tired, even I am very tired, मैं भी बहुत थक गया हूँ। Even I am very tired, मैं एक मिनट में ऊपर बता के आती हूँ। तो ये बोल रहे हैं let me inform the others first, let me inform the other first, यानी कि मैं उन लोग को इन्फॉर्म करके आती हूँ। तो ये पहले ही बोल दिया कि वो लोग ऊपर पे हैं, मतलब everyone has gone upstair to sleep. तो यही बोल रहे कि मैं जाके उनको इन्फॉर्म करके आती हूँ। Let me inform the others one, मैं एक मिनट में ऊपर बताकर आती हूँ, मतलब सेंस वही बनता है let me inform the others one, यानी कि मैं उन लोगों को इन्फॉर्म करके आती हूँ। नहीं, कहाँ जा रही हो तुम? No, where are you going, where are you going, कहाँ जा रही हो तुम, वेयर आर यू गोइंग, क्या बात है, व्हाट्स द मैटर। तभी लड़की बोल रही है व्हाट्स द मैटर, क्या बात है, व्हाट्स द मैटर, इतने परेशान क्यों लग रहे हो आप, why do you look so tense, why do you look so tense, इतने परेशान क्यों लग रहे हो, why do you look so tense, what's the matter. तो गाइज ये जो आदमी है चोरी से घर से बाहर भागना चाहता है उन लोग को बताए बिना, तो ये लड़की को बहका रहा है कि अगर तुम्हारे पास चाबी हो चलो हम लोग निकल जाते हैं। तो ये बोल रही क्या बात है, व्हाट्स द मैटर, क्या बात है, why do you look so tense, तुम इतने परेशान क्यों लग रहे हो, इतने परेशान क्यों लग रहे हो आप, why do you look so tense. तभी बोल रहा परेशान नहीं होऊँगा तो क्या होऊँगा, what else do you expect me to do, what else do you expect me to do. तो गाइस ये एक्सप्रेशन है, जब भी आपको बोल रहा है कि तुम मेरे से और क्या उम्मीद करते हो करने का, what else do you expect me to do, तभी ये बोल रहा है यहाँ पे कि why do you look so tense, तुम इतने परेशान क्यों लग रहे हो, आप इतने परेशान क्यों लग रहे हो। तब ये बोल रहा है कि परेशान नहीं होऊँगा तो क्या होऊँगा, what else do you expect me to do, यानी कि इसके अलावा तुम क्या चाहते हो कि मैं करूँ, what else do you expect me to do, परेशान नहीं होऊँगा तो क्या होऊँगा, मुझे पता नहीं ये लोग मेरे साथ क्या करने वाले हैं, I don't know what they are going to do with me, I don't know what they are going to do with me, मुझे नहीं पता ये लोग मेरे साथ क्या करने वाले हैं, I don't know what they are going to do with me, वे लोग क्या करने वाले हैं तुम्हारे साथ, what are they going to do with you, what are they going to do with you, वे लोग तुम्हारे साथ क्या करने वाले हैं। तो ये पूछ रहे कि what are they going to do with you, वे लोग तुम्हारे साथ क्या करने वाले हैं। ये लोग कुछ भी कर सकते हैं, they are capable of doing anything, they are capable of doing anything, यानी कि ये लोग कैपेबल हैं कुछ भी करने के लिए, यानी कि कुछ भी कर सकते हैं। They are capable of doing anything, ये लोग कुछ भी कर सकते हैं। दे आर क्रेजी, ये लोग पागल हैं। दे आर क्रेजी, ये लोग पागल हैं, ये किसी को भी फांसी की सजा सुना दे सकते हैं। They can even sentence someone to death, they can even sentence someone to death. Sentence का मतलब होता है पनिशमेंट, पनिश, वही ये बोल रहा है कि या जो कोर्ट में फैसला सुनाया जाता है उसको भी सेंटेंस बोलते हैं गाइस। तो इसमें एक मुकदमा चल रहा था तो वही बोल रहा है they can even sentence someone to death, यानी कि वे किसी को भी फांसी की सज़ा सुना सकते हैं। They can even sentence someone to death, ये किसी को भी फांसी की सजा सुना सकते हैं यूं ही कैजुअली, यूं ही कैजुअली, बिना कुछ गलती के, यूं ही कैजुअली। तब ये बोल रही है कि यूं ही नहीं, सिर्फ कसूरवार, कसूरवार साबित होने पर। Not casually only when proven guilty, not casually only when proven guilty, यूं ही नहीं, ओनली व्हेन प्रूवन गिल्टी, सिर्फ कसूरवार साबित होने पर, कसूरवार साबित होने पर, ओनली व्हेन प्रूवन गिल्टी। लेकिन आप इतने परेशान क्यों हैं? But why do you look so tense, but why do you look so tense, लेकिन आप इतने परेशान क्यों हैं? But why do you look so tense. भगवान इस पर लानत है, तो गुस्से में बोलता है God damn it, God damn it, भगवान इस पर लानत, इसका मतलब ये God damn it, can't you ask your questions later, ये सारे सवाल बाद में नहीं पूछ सकती हो तुम, can't you ask your questions later. ये इत-, इसलिए जल्दी में गाइस कि ये भागना चाहता है घर से और सब लोग सो रहे हैं, तो ये जल्दी से घर से निकलना चाहता है। तो ये जो लड़की है इससे बहुत सारे सवाल कर रही है, तो वही ये बोले God damn it can't you ask your questions later, क्या ये सवाल तुम बाद में नहीं पूछ सकती हो? Can't you ask your questions later. नहीं, मुझे पता है आप मुझसे झूठ बोल रहे हो। No I know you are lying to me, no I know you are lying to me, मुझे पता है तुम मुझसे झूठ बोल रहे हो, I know you are lying to me, लेकिन मैं इन लोगों से गद्दारी नहीं कर सकती। But I can't betray these people, but I can't betray these people, मैंने इन लोगों से मैं गद्दारी नहीं कर सकती। I can't betray these people, यानी कि मैं इन लोगों से धोखा नहीं दे सकती इन लोगों को। I can't betray these people, इनके बहुत एहसान है मुझ पर। I am indebted to them, I am indebted to them. Indebted का मतलब होता है गाइस कि कर्जदार होना, ऋणी होना, यह एक एडजेक्टिव है। तो वही ये बोल रहे हैं कि I am indebted to them, यानी कि मैं बहुत ऋणी हूँ, मैं कर्जदार हूँ इन लोगों की। I am indebted to them, मैं इनकी कर्जदार हूँ या इनके बहुत एहसान है मुझ पर। I can't betray these people, मैं इन लोगों को धोखा नहीं दे सकती या मैं इन लोगों को गद्दार, गद्दारी नहीं कर सकती इन लोगों के साथ। I am indebted to them, यानी कि इनके बहुत एहसान है मुझ पर, मैं कर्जदार हूँ इनकी। वेल गाइज, आज के इस वीडियो में इतना ही। जरूर बताना कि आपको वीडियो कैसी लगी। अगर आप इस चैनल पर नए हैं और अच्छे से इंग्लिश इंप्रूव करना चाहते हैं और अच्छे से इंग्लिश बोलना चाहते हैं तो गाइज वीडियो को दोबारा देखिए। अगर वीडियो समझ में ना आया हो, इन सारे सेंटेंस को बार बार बोलने की कोशिश कीजिए जिससे कि आप इंग्लिश को इंप्रूव कर सकते हैं। गाइज जितना आप बोलोगे उतनी जल्दी आप इंग्लिश को इंप्रूव कर सकते हो। मैं आपसे अगले वीडियो मिलता हूँ। Till then take care, keep practicing and thanks for watching.